दस के गुणज से भाग। जिनकी संख्याओं का अंतिम अंक शून्य होता है, वो दस की गुणज होती हैं। आइए 400 को पाँच से भाग दें। 400 को 40 गुणा दस लिखा जा सकता है। हम जानते हैं कि 40 को पाँच से भाग देने पर परिणाम आठ होता है। अतः 40 गुणा दस को पाँच से भाग देने पर परिणाम आठ गुणा दस या अस्सी होगा। इसी प्रकार आइए 6400 को आठ से भाग देने पर आने वाला परिणाम ज्ञात करें। 6400 को चौसठ गुणा सौ लिखा जा सकता है। चौसठ को आठ से भाग देने पर परिणाम आठ होगा। अतः चौसठ गुणा सौ को आठ से भाग देने पर परिणाम आठ गुणा सौ या आठ सौ होगा। अब छह सौ सैंतालीस को दस से भाग दें। हम दस का पहाड़ा याद करते हैं और ऐसी संख्या प्राप्त करते हैं जिसका दस से गुणनफल चौसठ के पास हो। दस गुणा छह बराबर साठ। चौसठ में साठ घटा दीजिए, परिणाम चार बचेगा। सात को नीचे लाइए, हमारे पास सैतालीस हैं। सैतालीस में से चालीस घटा देने पर सात प्राप्त हुआ। इस प्रकार शेष सात बचा। अतः हम कह सकते हैं कि छह सौ सैंतालीस को दस से भाग देने पर शेष सात बचता है।